भारतीय जनता पार्टी उन सबको सहयोग करने के लिए तैयार है। अभी तो सरकार में हम आए हैं, अभी तो विभाग भी नहीं बटा है, पूरा विस्तार भी नहीं हुआ है। हमने तो इतना बड़ा आंदोलन खड़ा किया कि शिक्षकों की बहाली अविलंब हो। हमारे कार्यकर्ता की हत्या पुलिस ने कर दी, सांसद तक पीटे गए। साधारण थोड़ा धैर्य रखें लोग, हम लोग उनके साथ हैं, उनके विचारों को निश्चित रूप से सरकार के पास पहुंचाया जाएगा।
शेखर और आप देख रहे हैं Vimarsh News. देखिए BPSC supplementary three two point zero के जो सफल अभ्यर्थी हैं लगातार अपनी मांगों को लेकर प्रदर्शन कर रहे हैं। इससे पहले जब BJP विपक्ष में थी तो उनका जो है समर्थन करते आ रही थी। बात करें सम्राट चौधरी या विजय सिन्हा की या तो सुशील मोदी की, लगातार जो है उनका समर्थन करते आ रहे थे। अब उन अभ्यर्थियों को BJP से उम्मीद है कि उनकी मांगों को सुनी जाएगी। वही तमाम मुद्दों पे बात करने के लिए हमारे साथ BJP के प्रवक्ता हैं Rakesh Kumar सिंह जी। किस तरह से देखते हैं, लगातार जो है bpsc के छात्र प्रदर्शन कर रहे हैं, BJP से उम्मीद थी, जो विपक्ष में थी तो लगातार उनके बात कर रही थी, लेकिन अब क्या लगता है सत्ता में आने के बाद उनकी बात को सुनी जाएगी?
देखिए, bpsc से जो भी चयनित शिक्षक या जो उससे रहे हैं, उसके लिए भारतीय जनता पार्टी ने बड़ा आंदोलन किया था। भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ता की हत्या पुलिस ने कर दी। हम सभी पार्टी के सांसद से लेके पार्टी के साधारण कार्यकर्ता सब सभी सड़कों पर पीटे गए। भारतीय जनता पार्टी उन सबको सहयोग करने के लिए तैयार है। अभी तो सरकार में हम आए हैं, अभी तो विभाग भी नहीं बटा है, पूरा विस्तार भी नहीं हुआ है। तो विस्तार हो जाए, विभाग बट जाए, इसके बाद इस पर जरूर विचार होगी। भारतीय जनता पार्टी ने जब इतना बड़ा आंदोलन खड़ा किया तो विचार तो करेगी, लेकिन अभी थोड़ा विभाग बढ़ जाए, किसको कौन विभाग मिला ये भी अभी तय नहीं हुआ है, अभी तो विस्तार भी नहीं हुआ है। सात आठ लोग, मात्र नौ लोग अभी शपथ लिए हैं। तो थोड़ा थोड़ा धैर्य रखें लोग, हम लोग उनके साथ हैं, उनके विचारों को निश्चित रूप से सरकार के पास पहुंचाया जाएगा।
अभ्यर्थी काफ़ी नाराज थे और एक उम्मीद था, सुशील मोदी का एक ट्वीट था, उनका तस्वीर लेके प्रदर्शन कर रहे थे और उनको उम्मीद था कि जिस प्रकार से विपक्ष में रहने के बाद हमारी बात को उठाते थे तो सत्ता आने के बाद हमारी मांग को सुनी जाएगी। ये तो मेरा सिर्फ एक झांकी है, अगर जो हमारी बात को नहीं सुनी जाएगी तो अगला रणनीति मेरा कुछ और रहेगा, शांतिपूर्ण आंदोलन रहेगा और प्रदर्शन जारी लगेगा। तो उनको आपसे उम्मीद है, उनको सांत्वना अगर जो देना हो तो कैसे दीजिएगा?
देखिए, हम लोग उनके साथ हैं। हम पूर्व में भी कहा कि हम उन लोगों के लिए, उनके लिए सहानुभूति रखते हैं, उन पर विचार करेंगे। सरकार में जब हम लोग आ गए हैं, हमने तो इतना बड़ा आंदोलन खड़ा किया कि शिक्षकों की बहाली अविलंब हो। हमारे कार्यकर्ता की हत्या पुलिस ने कर दी, सांसद तक पीटे गए, साधारण कार्यकर्ता तक जो थे सड़कों पर सरेआम पुलिस पीटती रही। हम तो उन सबके साथ हैं, उनकी सब हमारी संवेदनाएं, उनका सहयोग सब कुछ उनके साथ है। अभी तो सरकार में हम गए हैं, अभी तो दो दिन शपथ के हुए हैं, विभाग भी नहीं बटा है, हम उनके साथ हैं।
बिल्कुल उनके साथ रहेंगे, वो हमारे घर परिवार के लोग हैं, ये Bihar के भविष्य हैं, हम उनके भविष्य को खराब नहीं होने देंगे। पार्टी का जो विचार है, पार्टी का जो ये है, सब कुछ सामने आ चुका है, पूर्व में आ चुका है। अभी थोड़ा दो चार दिन दस दिन, चूंकि क्या है, सरकार जब तक फॉर्म नहीं कर जाता, विभाग नहीं बढ़ जाते हैं, तब तक कौन सा विचार इस पर होगा। तो इस पर विचार होगा, निश्चित रूप से विचार होगा।
चलिए, तो ये हमारे साथ Rakesh Kumar सिंह थे जो BJP के प्रदेश प्रवक्ता हैं। इन्होंने कहा कि जिस प्रकार से अभ्यर्थियों को लगातार हम मांग उठाते रहे और मांग उठाने के क्रम में हमारे सांसद और जो कार्यकर्ता थे पीटे थे और एक की हत्या भी हुई थी। और रहा बात अभ्यर्थियों की, तो हम उनके साथ थे और साथ हैं और साथ रहेंगे। अभी मेरा मंत्री पद विस्तार होगा तो उनकी बात को सुनी जाएगी और उनके ऊपर ध्यान दिया जाएगा। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। आपकी क्या प्रतिक्रिया होगी कमेंट्स बॉक्स में जरूर दीजिएगा। धन्यवाद।